तो आज के टेरो रीडिंग का टॉपिक है वी सीक्रेटली इन लव विद यू कौन जो है सीक्रेटली आपको एड्मार करता है या लव करता या उनकी किस तरीके की फीलिंग्स थॉट्स हैं यहां पर मैंने दो पाइल रख रखे हैं पाइल नमबर वान पाइल नमबर टू पा किसी पाइल नमबर टू है अप इस इमिज को सकते हैं या फिर आपने बर्थेमथ से चूस कर सकते हैं अगर आपने इस इमिज को सुऒ किया या फिर आपका बदे मत इसमेंच से आता तो चलिए देखते हैं कौन जो है सीक्रेटली आपको लव करता है या रख आराध गाइडिंस नेक्स्ट आ रहा है पेज अफ काप्स अंडरस्टांडिंग नेक्स्ट आरा कुईन ओफ कप्स रिसेप्टिविटी और नेक्स्ट आरा नाइन फेंटिकल्स राइपनेस तो यहां पर पहले में जोडेक साइन आपको बता देती हूं यहां पर जमना है है वी स्कॉ सैजिटरियस लियो एंजिय है यहां पर कैंसर एंनर्जी यहां पर रोर टारस एंजी भी है इहां पर यहां पर मुझे अis देशा वर चिसी के साथ शुन कर shipping nah juice aut Hog तो है आप किसी से बाचीत कर रहे हो internet पे या फिर जो है आपके कोई कुलीग हो सकते हैं या फिर आपके जो है कह सकते हैं classmate हो या कोई और जो आपका दोस्ती में आते हैं वो जो है आप से इस तरीके की भावनाए रखते हैं आप अगर single हो यहने पहले ही का है सिंगल हो तो आप उनसे बाचीट करते हो communication 8 of wands है communication बहुत अच्छा तरीके से होता है ज्यादातर समय आप उनसे बाचीट करते हो घरेलू भी बाचीट करते हो बाकी चीजें भी बाचीट करते हो तो उस वज़े से उनके मन में feelings आपके लिए develop हो गई है और यहाँ पर मुझे यह लग रहा है कि उन्हें realization है judgment का काड़ा है उन्हें realization है कि आपके लिए वो special feel करते हैं और आपके लिए वो एक loving वाली feeling जो है वो उनके मन में आ चुकी है आपको अभी तक उन्होंने confess नहीं किया है लेकिन वो उनके मन में जो है यह चीज आ चुकी है यहाँ पर यही चीज है दोनों ही तरीके से मैंने बोल दिया कि अगर आप relationship में हो तो यह वो person है और अगर आप relationship में नहीं हो तो यह जो है आपको secretly admire करते हैं आपके ओपर crush रखते हैं उनकी feeling से हैं कि वो जो है आपके साथ एक lover की तरीके से उनको मन में यह चीज है जैसे कि beauty with the beast आई है तो उन्हें ऐसा लगता है कि आप उनसे लाग गुना बहतर हो अब वो किसी भी sense में हो सकता है beauty physical sense में हो सकता है wealth wise हो सकता है दिमाग की तरीके से हो सकता है decision making हो सकती है courage हो सकता है बहुत कुछ है तो उस वज़े से जो है वो आपको एक high pedestal पे देखते हैं ऐसा नहीं है कि उनमें कोई कमी है लेकिन वो अपने आपको थोड़ा पीछे ही रखते हैं करते हैं मिसमराइज भी होते हैं और आपकी जो action taking ability है उसकी वज़े से भी आपको बहुत जादा पसंद करते हैं कि ये काम करना है या ये business शुरू करना है तो बहुत करना है ये नहीं कि दो साल बाद करेंगे पैसा नहीं है लोन ले लेंगे आप किसी की चकर में नहीं आते हो आपको जो करना है आप करोगे तो ऐसी energy है बड़ा clear cut mindset है आपका इस वज़े से भी वो आपको बहुत जादा पसंद करते हैं उनके मन में है कि वो जो है अपनी feelings को आपको सामने confess करें लेकिन वो ये सोचते हैं कि wealth wise या beauty wise या intellectual brain wise जो है आप उनसे ज़्यादा बहतर हो ऐसा उन्हें लगता है ऐसा है नहीं नेक्स टार है या पर three of pentacles है हो सकता है work realm हो या फिर जो है school, university या college भी हो सकता है इस तरीके की situation है या coaching institute हो सकता है या gym जाते हो या कहीं पर भी जो regularly जाते हो चाहे पार्क में घूमने ही जाते हो jogging करने ही क्यों न जाते हो वहाँ पर जो है आप इस तरीके से उनको मिलते हो या बातचीत करते हो तो उससे एक interaction होता है उनका और उनके मन में deeply जो feelings है वो आपके लिए create हो चुकी है नेक्स तरीक करेज आया तो करेज जो है वो आप में जादा है bravery आप में जादा है इस इंसान में थोड़ी सी जो है मैं कहूंगी कि करेज की कमी है क्योंकि उन्हें समय लगेगा आप तक कोहुशने में हो सकता है मैं यह नहीं कह रही हूँ आपके life experiences और उनके life experiences काफी जादा different रहे हैं different हो सकता है कि जैसे मैंने कहा कि आपने अपने childhood में काफी struggle देखा हो obstacle देखा हो तो उस चीज को overcome करके अपने आपको strong बनाना वो हर एक के बस की बात नहीं होती है और आप इसी तरीके के हो आप shine करना जानते हो और इस वज़े से भी वो आपको बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं तो आपकी bravery या confidence को वो बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं अगर आप अकेले भी हो तो आप परिशान होने वाले नहीं हो आप अपने आप में मस्त रहने वाले हो एक हलकी कह सकते हैं कि emotional immaturity तो यह person थोड़े से emotional immature है अब immature जब कहा दिया जाता है तो यह है कि बहुत ही खराब आदमी है या लड़की है ऐसा नहीं है जैसा होता है मैंने कहा कि एक decision लेने की ability होती है सही समय पर सही decision लिया तो आपकी जिन्दगी बन जाएगी सही समय पर सही decision नहीं लिया तो आपकी जिन्दगी हट जाएगी जैसे कि एक example देती हूँ मुझे नाम नहीं आदा है KBC में मैंने देखा था बहुत सालों पहले कि कोई contestant आये थे तो उनके जो है इसने भी वो बॉटम लाइन के कुछ पैसे होते हैं वहां तक वो गिर गए तो इस तरीकी कि अगर आप decision ले लेते अगर वो सही decision ले लेते और वो उस question को skip कर देते तो उनको जादा ही पैसे मिलते लेकिन वो decision ability है वो चीज जो है वो इन में थोड़ी सी कमी है इस वज़े से मैं उन्हें immature कह रही हूँ नेक्स टार है यहां पर queen of cups है बहुत ज़़ा deeper feelings है gentle feelings है एक psychic connection भी है वो आपके बारे में लगातार सोचते रहते हैं और आपको यह महसूस होता होगा कभी-कभी आपके मन में भी उनकी चेहरा या उनकी बाते गूंजती होंगी वो इसी वज़े से है क्योंकि वो energetically आपको सोचते रहते हैं बार-बार और आपके भी खयाल में वो आजाते होंगे next hour nine of pentacles है यहाँ पर nine of pentacles दोफे आया है यहाँ पर यह energy है कि आप rightness जिस तरीके से यहाँ पर एक card में representation है कि फल जो है वो पक चुका है तो mature plumps होते हैं तो mature plumps का यह कहने का मतलब है कि maturity के साथ एक adult relationship में आने की भी उनकी इच्छाएं है लेकिन यहाँ पर वोई चीज है कि emotional immaturity है अगर decision नहीं ले सकते आप जिन्दिगी में अगर किसी लड़की को या किसी लड़के को पसंद करते हो और उसके लिए जो है आप provide नहीं कर सकते protect नहीं कर सकते relationship नहीं बना सकते society में relationship नहीं बना सकते या उसकी जिम्मेदारी नहीं ले सकते तो उस प्यार का कोई फाइदा नहीं तो यह चीज जो है वो यहां पर है तो इन्हें अपने उपर थोड़ा सा काम करने की ज़रूत है हाला कि feelings जो है वो well developed है तो चलिए देखते हैं कुछ love cards क्या आ रहा है protection है यहां पर एक दूसरे के प्रती तो एक ऐसी energy है कि protection आप भी feel करते हो safe आप भी feel करते हो और वो भी safe feel करते है तो चलिए देखते हैं क्या आ रहा है embrace through each other you find the missing piece तो वो जो है काफी हट तक जो missing piece है वो उसमें आपको एक potential partner की तरीके से देखते हो next time sacred union honor the treasure in your relationship for it is truly sacred sacred union है यहां पर जो मैंने कहा कि mature plumps है तो mature plump को पाने की भी इच्छा है यहां पर चलिए देख लेते हैं उनकी तरह से कुछ love messages कि वो क्या कहना चाहते हैं उनकी feelings क्या है पहला आ रहा है shine तो वो आपको shine करते हुए देखना चाहते हैं next आ रहा है आपके लिए make efforts तो वो चाहते हैं कि आप भी efforts लगाओ वो भी efforts लगाएं it was only just a dream तो उन्हें ऐसा लगते हैं कि यह सिर्फ वो सिर्फ ड्रीम है next आ रहा love the way you are acceptance है यहां पर and next आ रहा आपके लिए messages are coming तो message देना या लेना या किसी भी तरीके से आपको confess करने की इच्छा रखते है next आ रहा love is our true destiny we don't find the meaning of love by ourselves alone we find it with one another light of fire तो एक passionate energy भी है उनके मन में आपके लिए next आ रहा है आपके लिए safe and protected तो आपकी पास जो है वो safe या protective फील करते हो next है engagement of wedding इनकी इच्छा है कि यह सब चीजे हो तो मैंने कहा कि अगर आप society में किसी को accept नहीं कर सकते उसकी जिम्मेदारी नहीं ले सकते उसका action नहीं ले सकते तो उस प्यार का कोई फायदा नहीं तो यह चीज है या पर उनको काम करने की जुरूरत है अगर आपको मेरा content, readings और energies अच्छी लग रहे है तो प्लीज इस चानल को like करें, share करें, subscribe करें thank you no.2 अगर आपने इस image को चूँज किया या फिर आपका बर्दे मन इसमें से आता है तो चलिए देखते है secretly आपसे कौन लव करता है temperance अभी मैं आपको zodiac sign बताती हूं next are a death okay eight of cups seven of swords heavy energy है next are a four of swords कुछ और cards देखेते हैं morality queen of swords six of pentacles compromise next are a ten of wands suppression next are a seven of cups projection next are a transformation यहाँ पर death दो बारी आया है heavy scorpio energy है Sagittarius है यहाँ पर Pisces energy है यहाँ पर Aquarius energy है Libra energy है Sagittarius मैंने बोल दिया था Aries energy भी है heavy scorpio है तो यह मैं यही कहूंगी एक ही word में कि आपके ex-lover या ex-partner है जो आपसे love करते हैं और हमिशा करेंगे मुझे यहाँ पर ऐसा महसूस हो रहा लेकिन आप उनसे दूर हुए हो आपने walk away किया है जादतर किस्स में आपने इन्हें total cut-off किया है आपको कोई communication नहीं है no contact वाली situation है आपने इन्हें करी है जो आपको नागवार है जैसे कुछ लोग होते हैं कि उन्हें सच पसंद होता है तो आगर आप उनसे जूड़ बोलते हो तो फिर वो जो आपको cut-off कर देंगे तो वही चीज है यहाँ पर इस तरीके की यहाँ पर energy है कि heavy transformation होई है इनकी personality में इनके behavior में जिस तरीके से कहा जाता है कि कोई भी आदमी जो है वो सिर्फ किसी भी औरत के लिए या किसी girl के लिए ऐसे ही change नहीं होता वो उससे प्रेमभाव में होता है तब ही वो change होगा otherwise उसकी personality कभी change नहीं होगी चाहे वो औरत कितना भी उसे प्यार कर ले कितनी भी जो है अगर वो cheating कर रहा है या कुछ भी कर रहा है और उसने अगर कह दिया या वो उसको छोड़कर चली गई और वो उसके लिए बहुत जादा माइने रखती है तो वो जो है उनकी life पूरी तरीके से change हो जाने वाली है तो इस तरीके की यहां पे energy और यह change हुए है जेंडर-wise देख लेना कि आपसे कैसे resonate करता है आपने इन्हें cut-off इसलिए किया क्योंकि वे balance नहीं दिखा रहे थे आप शायद इनसे commitment मांग रहे थे या आप इनसे सच्चाई मांग रहे थे लेकिन वो जूट बोल रहे थे या आपके साथ कोई game plan खेल रहे थे या casual तरीके का एक relationship रखना चाते थे या कह सकते है friends with benefit वाली situation थी और आपका ये था कि भई मैं ये नहीं कर सकती या ये नहीं कर सकता जो भी आपका gender हो और मैं जो हूँ यहां से जा रहा हूँ या जा रही हूँ और इस तरीके की energy है क्योंकि मैं ये deserve नहीं करता तो आपको अपनी worth पता थी इन्होंने जो है उस समय सही action नहीं लिया आपको रोकने की कोशिश नहीं करी ego रखी की जाती है तो जाए मुझे कोई फरक नहीं पड़ता है तो भी अच्छा है नहीं है तो भी अच्छा लेकिन अब जो है वो ये चीज हो गई है कि पूरी life जो है वो transformation में आ गई है personality change हो गई है behavior change हो गई है पहले बहुत अदा flirty person रहे होंगे अगर वो man है कि वो जो है इधर भी वही flirty कर लिया उधर भी वह flirty कर लिया अरे ये तो चलता है इतना तो चलता है इतने तो दोस्ती है लेकिन अब जो है वो समझ आ गया है कि क्या life है और ये इस लिए नहीं किसी डर से नहीं आप उनसे छोड़के चले गए और उनको दुख हुआ है वो जब केयर थी क्योंकि आपने उनके दिल में जगह बनाई थी आपकी वो केयर करते थे इस दुनिया में सबसे ज़्यादा केयर वो आपकी करते थे आप उनके लिए महत्व पून थे उसके बावजूद उन्होंने आपको हर्ट किया और आप जो है सेपरेट हुए हो या रिलेशिशिप आपने तोड़ा है और उनसे दूर हुए तो यह मैं साफ साफ कहा रही हूँ कि यह आपके एक्स लवर है यहां पर हीलिंग चाहते हैं फोर आफ सौर्स वाली एनेरजी है तो वह हार्मनी चाहते हैं जितनी भी लड़ाई ज कोशिश कर रहा है तो उस तरीके से यहां पर एनरजी है और मुझे ऐसा लग रहा है कि पहले यह confused थे ऐसा नहीं था कि उनको यह नहीं पता था कि वह आप से लव करते हैं या नहीं प्यार था प्यार है रहेगा लेकिन action नहीं लिया है वो चीज़ जो बाल बाल बाते हैं व वो चीज़ यहां पर करी है बड़ी immature energy आ रही है और आपने total cut off कर दिया है कोई ना source वाली energy है आपको मालूम है आपकी क्या वर्थ है वो आपको पहले भी पता थी तो इस वज़े से जो है एक painful condition उन्होंने खुद अपने लिए create करी है यहां पर six of pentacles भी आया है आपने उनक energy है तो वो चीज़ है यहां पर कि आज तो care कर दी और कल पहचानने से इनकार कर दिया मैं तो तुम्हारे ले कोच माइन नहीं रखता या तुम तो मेरे माइन नहीं रखते मुझे कोई फरक नहीं पड़ता तुम्हारे जैसे 36 लोग मिलते है तो यह जो attitude था इस वज़े से आपने जो इनने छोड़ा होगा और यह जो attitude है वो इनके सिर पे इनकी personality पे बहुत भारी पड़ा है और 10 of wands वाली energy है अपने आपको ही एक तरीके से जैसे अब शायद Milka Singh आपने देखी हो तो उसमें कोई scene था मुझे exactly याद नहीं है कि क्या scene था उसमें उसमें यह था कि Mil करनी है वो वाली चीज भी है तो यह अपने आपको ही एक तरीके से सिर पीटने वाली situation हो गई है कि मेरा अच्छा इंसान था मेरी अच्छी bonding थी मेरे इससे प्यार भी करता था या करती थी जो भी उनका gender हो और फिर भी जो है मैंने उस इनसान को जाने दिया और यह जो है अ आपको पता है आपकी क्या वेल्यू है और वो वेल्यू आ उन्होंने नहीं समझी तो आपको पता है कि कोई और भी आपको मिल जाएगा तो इस तरीके की यहां पर एनरजी है ट्रांस्फोर्मेशन हेवी हुई है और इस तरीके का एक लाइफ एक्स्पीरेंस जो है वो आपको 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 तरीके क्या पता है तो यहां पर यही चीज है कि अपने आपको आपको ताइम देना है और उन्हें भी जो है अपने आपको time देना चाहिए जली देखते हैं उनकी तरह से कुछ messages देख लेते हैं कि वो क्या feel करते हैं या क्या कहना चाहते हैं वो secretly आपसे love करते हैं और आपको पता है कि वो आपसे love करते हैं इसमें कोई doubt नहीं है I know that I cross line with you तो उन्होंने cross करी अपनी boundaries को next आ रहा है I run from what I am feeling not from you तो वो जो है इस तरीके की उन्होंने एक runner-chaser वाला जो है वो चीज करी next आ रहा है I love you today, tomorrow and always I was just a fool for not admitting it earlier तो उन्होंने admit ही नहीं करा next आ रहा है we have unfinished business I have a special place in my heart that cannot be replaced तो आपके मन उनके मन में जो है या उनके हार्ट में जो है आपकी special place है next आ रहा है be patient I am afraid of commitment तो यहाँ पर commitment issue रहा होगा next आ रहा है reminiscing तो आपको वो याद करते हैं जो भी conversation हो जो भी चीज हो next आ रहा है what I would give to run my fingers through your hair तो वो चाहते हैं कि आपके बालों में वो अपने हाथ जो है फिराएं या इस तरीकी की चीज करें next आ रहा है we can build something special together और next आ रहा है यहां पर I want you with no strings attached right now because I am afraid to hurt you and I can't bear the thought of that तो वो जो है इस तरीकी की चीजे है next आ रहा है I miss those sexy lips और next है I want to make love to you तो वो love create करना चाहते है physical sense में वो कह रहा है physically जो है वो आपको love create करना चाहते है और इस तरीकी की energies है तो वो अपने आप से ही अपनी feeling से ही भाग रहे थे तो ऐसी energy है चलिए वेखते हैं कुछ प्रीज इस चानल को like करें share करें subscribe करें thank you